आप से मेरा एक अनुरोध है आप जेल की देख महसूस करते हैं कि पूरे भारत के लोग अर्थात पीडित है क्यों पीडित है इसका एक वज़ा हमने ढूड़ा है हुआ है कि भारत अभी तक स्वतंत्र नहीं हुआ है 15 अगस 1937 को मिलने वाला स्वतंत्र बिल्कुल जूटा आये बकवास है और यही गुलामी की इन जेसे की उत्रोतर पढ़ते चला जा रहा है और सरकार उसको और कड़ा करते चलने जा रही इसलिए पूरे भारत की निवास् बलतकार हो उसके साथ और किछी परकार की घटना घट्टी हो तो यह पिस बात को पुलिस में रिपोर्ट नहीं करा सकते हैं क्यों कि आप यह सोचते हैं कौन जाता लफडा में फसने के लिए यही कानून यही कचहरी यही पता धिकारीगन जिसे भारत के एक मात्र जिसे की लफड़ा है जिससे लोग बचना चाहते हैं मने एक समय था जब भारत के सारे लोग अपने यह भाई मानते थे आज कोई किसी को भाई नहीं मान रहा है एक इलाका के में रहने वाले लोग यह का थे हमारे इलाका से तुम भागो आज महाराष्ट में घटना घटी गुजरा भारत की एडियोलोजी नहीं थी भारत की एडियोलोजी ही थी अलंग निजा परवबेती गलना लगुचे सम उदार चरिका नाम तुवस्धायव कुटम विकम यह मेरा है यह तुमारा है ऐसी गिंती नीच लोग करते हैं जो उदार चरिके लोग होते हैं उनके लिए पूर अपने अमल में लाते थे और आज है इस गुलामी के वज़ा से हम इस माननिता को धुफला दे रहे हैं इसलिए हमने यह से बात को सोचा वह आखिर यह विवस्था खराब है तो इसका सही विकल्प क्या हो सकता है तो वह विकल्प है जल भीन प्रजातंत और सासंतंत इसमें इक बात यह है कि कोई जल की नामजिए चीज नहीं होगी सुप्चान नहीं होगी साब भारदवाश्यों से होगी तो कि अभी तक कि घटना घटी वह सब जीजिन विचारों को ज़्यकिनार करने के कारण ही घट रही है इसलिए अब जैसे की मेरा ही की जितना कहना है कि भारा सरकार इस गाहं भरतमान विवस्ता का विकल्प के लिए वह जैसे की तहीं याथी विकल्प आयोक का अगठन करें ताकि वह आपर सारी बातों को विश्टार से रखा जा सके कैसा प्रसासन होगा क्या कानून होगा अब इस गाम के एक छोटा सा उदारण जैसे देते हैं, आपने पंच परमिस्वर की घटना को जैस पढ़ा है, जो मुनसी प्रेंच चनिजी ने लिखा है, जहाँ पर की गाम में ये घटना घटी थी, कि एक अलगु चोधरी और एक जुम्मन सेक का जैसे मामला था, जहाँ प जहाँ जहने वाला अब्यक्ति बही मान जैसे हो रहा है, एक जुसरे को बुला करके नाजाएज पेसा लेकर के उसका जैसे निरने जे रहा है, यही निरने जैने की घटना जो है, आदमी को याज तरतालिट किये हुए है, आदमी के स्वभाव को, आदमी के बिवार को, कर आदमी के हुए है